Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class six science chapter one food its sources and components का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है whattypeoffoodthatwegetfromanimals। तो इस क्वेश्चन का मतलब है व्हाट टाइप यानी कि किस टाइप का, फूड यानी कि खाना, दैट यानी कि जो कि, वी यानी हम, गेट यानी कि लेते हैं या मिलता है, एनिमल से यानी कि जानवरों से। तो कुल मिला के किस टाइप का फूड हमको मिलता है एनिमल से, जानवर से। तो चलिए देखते हैं इसका answer. Food that we get from animals include meat and meat product, poultry products, chicken and eggs, fish and pork. तो इसका मतलब है ऐसा फूड दैट यानी कि जो कि हमको मिलता है एनिमल से, इंक्लूड उसमें क्या क्या इंक्लूड किया गया है, मीट, मीट यानी कि मांस होता है students, right, and meat product और उस मांस के बनी हुई चीजें जो प्रोडक्ट होते हैं वो भी हमको एनिमल्स से ही मिलता है। इसके बाद पोल्ट्री प्रोडक्ट, पोल्ट्री प्रोडक्ट में क्या क्या आता है, जैसे चिकन हो गया या एग हो गए, ओके, तो इसको हम बोलते हैं पोल्ट्री प्रोडक्ट। तो ये भी हमको जो चिकन है और जो एग है, अंडे हैं, वो हमको एनिमल से ही मिलते हैं। एंड इसके अलावा फिश, फिश जो है वो भी एनिमल से जो कि नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, ओके। एंड पोर्क, पोर्क जो है एक तरह का मांस होता है स्टूडेंट्स, जो कि सुअर का मांस होता है, पिग मीट बोल सकते हैं आप, तो पिग मीट को हम पोर्क बोलते हैं, ओके। इसके अलावा dairy products like milk, cheese, butter, ghee etcetera. तो जो डेयरी प्रोडक्ट होते हैं जो कि डेयरी शॉप पे मिलते हैं या फिर घर में भी बनाते हैं, जैसे कि मिल्क हो गया, चीज हो गया, बटर हो गया, घी हो गया, ये सब क्या है, ये भी हमको एनिमल से मिलता है, क्योंकि अगर मिल्क जो है देखें तो वो एनिमल से मिलता है, चीज वगैरह वो दूध से ही बनते हैं, बटर दूध से बनता है, घी दूध से बनता है, तो ये सब चीजें जो है कुल मिला के हमको एनिमल से ही मिलते हैं। इसके अलावा these food products are highly nutritious and rich in protein and fats. तो ये जो खाने हैं जो कि हमको एनिमल से मिलते हैं, तो ये फूड प्रोडक्ट जो हैं ये बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं, यानी कि हमको इनसे न्यूट्रिशंस मिलते हैं, जैसे कि प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स। तो हमको सबसे ज्यादा जो मिलता है एनिमल से वो प्रोटीन मिलता है, जो कि एक इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन है। तो वही है कि जो एनिमल से जो हमको फूड प्रोडक्ट मिलते हैं वो बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं। एंड इसके अलावा इनमें प्रोटीन और फैट्स बहुत ज्यादा क्वांटिटी में मिलता है। रिच यानी कि वही है, बहुत ज्यादा प्रोटीन एंड फैट होता है इस फूड प्रोडक्ट में जो कि हमको एनिमल से मिलता है। तो यही रीजन है स्टूडेंट्स कि जो एनिमल से हमको फूड प्रोडक्ट मिलता है, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा प्रोटीन और फैट होता है, इसलिए इसको हम हाईली न्यूट्रिशियस बोलते हैं। Okay students, I hope students आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।